नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide C S channel में। तो हम लोग देख रहे हैं कंप्यूटर फंडामेंटल कोर्स। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसमें हम लोगों ने कंप्यूटर की डेफिनेशन, कंप्यूटर यूज करने के क्या बेनिफिट हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान, ये सब हमने देख लिया था। और आज हमारा पार्ट टू है जिसके अंदर हम लोग देखने वाले हैं कि जो कंप्यूटर है उसको किस मतलब कितने पार्ट में या कहें तो क्लासिफिकेशन कितने पार्ट में किया गया है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे तीन वो लिए हैं, पहला तो साइज बेस पे लिया है, फिर फंक्शनलिटी और फिर डाटा handling. तो इन सभी बेस पे हम लोग देखने वाले हैं कि जो कंप्यूटर है उसको कैसे पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला आता है जो साइज़ के हिसाब से। तो साइज़ के हिसाब से यहाँ पे पहला जो है वो आता है सुपर कंप्यूटर। तो सुपर कंप्यूटर क्या होते हैं, जो सबसे ज़्यादा मतलब जो आपके कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं दूसरे कंप्यूटर से। एग्जाम्पल के लिए क्या होता है कि आप इंटरनेट चलाते हैं तो इंटरनेट कहाँ चलता है, एक सुपर कंप्यूटर होता है जहाँ से हमारा सर्वर कनेक्ट होता है। आप कुछ गूगल में सर्च करते हो वो डाटा कहाँ स्टोर होता है। अभी मैं पढ़ा रहा हूँ जो मैं फिर इसके बाद पढ़ाने के बाद मैं वीडियो लेक्चर क्या करूँगा, अपलोड करूँगा। अपलोड कहाँ होगा, एक सुपर कंप्यूटर में अपलोड होगा। फिर आप क्या करेंगे, उससे आप मोबाइल पे देख सकते हैं और कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं जो भी मैंने कंटेंट बनाया है। तो ये क्या होते हैं, हाई परफॉर्मिंग सिस्टम होते हैं। सुपर कंप्यूटर जो यूज होते हैं वो कहाँ यूज होते हैं, कॉरपोरेशन में यूज होते हैं, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में। तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जैसे आधार कार्ड हो गया, वो आपका पूरा डिटेल जो आपकी मतलब पूरा फोटो पिक्चर सारी चीज़ें कहाँ स्टोर हो रही हैं, वो एक सुपर कंप्यूटर में स्टोर होती है। फिर उस सुपर कंप्यूटर से हम लोग अपने स्मार्टफोन, लैपटॉप, कंप्यूटर जो भी हमारे छोटे कंप्यूटर हैं उनमें हम लोग एक्सेस करते हैं। सुपर कंप्यूटर बहुत महंगे होते हैं, इनका जो साइज होता है देखिए यहाँ पे मैंने कुछ एग्जांपल लिए, आईबीएम का एक कंप्यूटर है, ये एक सुपर कंप्यूटर है। ये सुपर कंप्यूटर होते हैं जिनके अंदर बहुत सारा डाटा स्टोर होता है, इनका बैकअप होता है, जो हम लोग पूरा पिक्चर डाल रहे हैं, Facebook चला रहे हैं, वो सब कहाँ जा रहा है, वो सुपर कंप्यूटर में डाटा स्टोर होता है। फिर वहाँ से हमें जब जरूरत होती है हम लोग इंटरनेट कनेक्ट करके और इसके अंदर जो भी सेव है, हार्ड डिस्क होती है, बहुत सारा मतलब कैलकुलेशन और स्पीड जो होती है इसकी सबसे तेज़ होती है, तो इसलिए इसको सुपर कंप्यूटर बोला गया है। तो आपको समझ में आया होगा, सुपर कंप्यूटर जो होते हैं मेनली वो कंप्यूटर जो हैं तो गवर्नमेंट सेक्टर में यूज होते हैं, कॉर्पोरेशन में यूज होते हैं और बहुत बड़ी बड़ी जो कंपनियां होती है वहाँ यूज होती है। इनका साइज जो होता है बहुत बड़ा होता है, एक रूम से भी बड़ा होता है, मतलब आ, कहा जाए तो दो से तीन मंजिल में ये आते हैं कंप्यूटर। तो ये सब होता है, तो समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। फिर आता है main frame computer. Main frame computer क्या होते हैं, ये मतलब सुपर कंप्यूटर के छोटा छोटा वर्जन होता है। देखिए यहाँ पे ये आईबीएम का ही है। ये कहने का मतलब है एक एक कॉलेज समझ लीजिए, एक कंपनी समझ लीजिए। वहाँ पे क्या होता है, एक ऐसा जो यहाँ पे मैंने दिया है, यहाँ पे एक इसको कलर में चेंज कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये जो दिया हुआ है, इसके ऊपर क्या होता है कि एक कंप्यूटर से हम लोग क्या करते हैं, मल्टीपल लैपटॉप या बहुत सारी चीज़ें हम लोग कनेक्ट करते हैं। कहने का मतलब हमने क्या करा, एक यहाँ पे ऐसे यहाँ पे सिस्टम रखा है और इस सिस्टम से क्या हो रहा है कि हमारे बहुत सारे हम लोग क्या करेंगे, मॉनिटर और कीबोर्ड बस जोड़ देंगे, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, हार्ड डिस्क एक होगा, रैम एक होगा और बहुत सारी चीज़ें क्या होगी, जो हमारा सीपीयू है वो एक रहेगा। पर एक सीपीयू से हम लोग क्या करेंगे, बहुत सारी चीज़ें हम लोग एक्सेस करेंगे। एक ही सीपीयू होगा, उससे हम लोग मल्टीपल जो आ, कहने का मतलब है डिस्प्ले हो गया, मॉनिटर हो गया, वो कनेक्ट करेंगे, कीबोर्ड कनेक्ट करके हम लोग यूज कर सकते हैं। तो ये यूज होता है, ये बहुत सारा बल्क डाटा होता है प्रोसेसिंग करने के लिए, मतलब बहुत ज़्यादा जो कैलकुलेशन है, स्पीड है इसकी बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, तो ये होता है। और इसका यूज जो है तो सर्वर और इन सब के लिए यूज किया जाता है। कंप्यूटर सर्वर आप आगे समझाएंगे क्या होता है, तो अभी आप समझ लीजिए कि ये बहुत सारा मतलब कहने का कि आप एक जगह पे रखते हैं और उससे क्या होता है कि बहुत सारे जो डिवाइसेस हैं उनको कनेक्ट करके आप यूज करते हैं उसको, ठीक। और इसका जो साइज़ होता है ये आप देख लीजिए, जो मतलब मिनिमम एक अलमारी की साइज़ होती है उस साइज़ का होता है, ये बड़ा होता है। और इसको स्पेशली एक किसी काम के लिए यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पे अगर आप एग्जांपल लेते हैं, एक नेटवर्क का होता है, आप एक राउटर लगवाते हैं, उस राउटर से बल्टी बहुत सारे डिवाइस कनेक्ट होते हैं, तो ये भी एक एग्जाम्पल हो जाता है। तो जो मेन फ्रेम कंप्यूटर है उनका कुछ एक बेसिक काम होता है। और इसे एक चीज़ और होता है कि आप एक मेन फ्रेम कंप्यूटर रख लीजिए, उस कंप्यूटर से आप बहुत सारे डिवाइस कनेक्ट कर रखिए, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक। समझ में आया होगा कि ये थोड़ा छोटा होता है, इसकी स्पीड उससे जो सुपर कंप्यूटर है उससे कम होती है, बाकी जो कंप्यूटर आते हैं उनसे काफ़ी तेज़ होती है और बहुत स्पीड होती है, क्योंकि एक कंप्यूटर से हम लोग लगभग पचास से सौ कंप्यूटर कनेक्ट करते हैं और उनको हम लोग यूज करते हैं। तो समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। आगे होता है मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर क्या होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर से थोड़ा स्लो होता है और इसका जो साइज है मेन फ्रेम कंप्यूटर से छोटा होता है। ये जो हम लोग अपने घर में यूज करते हैं लगभग उसी साइज का होता है, पर ये वो नहीं होता, वो एक माइक्रो कंप्यूटर कहलाएगा या फिर मिनी कंप्यूटर। वही है कहने का मतलब जो हम लोग सीपीयू यूज करते हैं मेनली जो घर में यूज होता है वो सब इसी मिनी कंप्यूटर के अंदर ही आता है, पर ये वो नहीं होता है, होता है पर मतलब उस साइज का होता है, देखने में भी ऐसा रहेगा, पर ये ऐसा नहीं होता है, ये कंपनियों में यूज होता है और ये बहुत सारी जगह यूज होता है, कम्युनिकेशन के लिए होता है, स्विचिंग डिजाइन, मतलब कहने का मतलब है ये मेन हमारा जो कंप्यूटर होता है उसी तरीके से होता है, इसका साइज भी वही होता है, पर ये हम लोग घर में यूज नहीं करते, घर में थोड़ा हमारा उससे जो माइक्रो कंप्यूटर होता है उसको यूज करते हैं। और कई जगह पे ये भी बदला जाता है कि मिनी कंप्यूटर यूज होता है, तो हो सकता है कि आप वो कंप्यूटर घर में भी यूज़ करते हैं, तो इसीलिए हम लोग इसके बारे में ज़्यादा अभी बता नहीं रहे हैं। आप मिनी कंप्यूटर और माइक्रो कंप्यूटर, ये जैसे यहाँ पे हम लिया है माइक्रो कंप्यूटर, तो ये जो है ये उसी का एग्जांपल है। Mini computer micro computer mainly दो ये होते नहीं है, पहला सुपर कंप्यूटर होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है। माइक्रो और जो मिनी कंप्यूटर है वो दोनों एक ही जैसे होते हैं, एक ही साइज में होते हैं, देखने में भी एक जैसा होता है, इसलिए उसको मिनी कंप्यूटर ही बोला जाता है। जो हमने यहाँ पे माइक्रो कंप्यूटर लिया हुआ है, ये भी क्या होता है, एक मिनी कंप्यूटर ही है, तो इसे आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि ये अलग अलग है, लगभग एक ही जैसे होते हैं, पर हमने जो साइज है उसकी बेस पे डिवाइड करा है, क्योंकि जो हमारा स्मार्टफोन है वो भी एक कंप्यूटर कैटेगरी में आता है, तो उसको हम कहाँ रखेंगे, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, माइक्रो कंप्यूटर नाम से रख देते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो माइक्रो कंप्यूटर उसके अंदर लैपटॉप, डेस्कटॉप कंप्यूटर, ये सारे जो हमारे कंप्यूटर है वो आ रहे हैं, तो ये सब होता है। और कंप्यूटर आप जानते हैं, अभी मैंने जो पहला वीडियो लेक्चर था उसमें बताया था। और मोबाइल हो गया, इनका जो साइज़ होता है बहुत कम होता है, इसलिए इसको माइक्रो बोला गया है या फिर मिनी बोला जाता है। तो लैपटॉप हो गया और जो पीसी आप यूज़ करते हैं घर में, वो सब क्या होते हैं, माइक्रो कंप्यूटर होते हैं। इनका जो कॉस्ट होता है वो बहुत कम होता है, आप मतलब इसका जो पैसा होता है लगभग बीस हज़ार के आसपास आता है। और जो अगर आप सुपर कंप्यूटर वो यूज़ करेंगे तो करोड़ों और बहुत सारे डॉलर में आते हैं, महँगे बहुत आते हैं। और ये जो होता है बहुत सस्ता होता है और इसको घर में यूज़ करते हैं, ऑफिस में यूज़ करते हैं, मूवी देखने के लिए कई जगह यूज़ होता है। तो ये सारे जो होते हैं ये पर्सनल वर्क हो गया, ऐसी जगह पे यूज़ किया जाता है। तो ये माइक्रो कंप्यूटर या मिनी कंप्यूटर कहलाता है। ठीक, समझ में आया होगा। फिर आगे बढ़ते हैं, हमने अभी देखा है ये बेसिस ऑफ साइज पे। अभी हम लोगों ने साइज के बेस पे इसको कैटेगराइज करा है। पहला जो था हमारा ये सुपर कंप्यूटर था, फिर होता है main frame computer, main frame के बाद मिनी कंप्यूटर होता है, उससे थोड़ा छोटा होता है, और माइक्रो मतलब बहुत ही छोटा होता है। पर यही चार कैटेगरी होती है बेस्ड ऑन साइज। फिर आता है यहाँ पे फंक्शनैलिटी, मतलब उसका जो काम होता है उस काम के बेस पे हमने इसको पार्टिसिपेट मतलब पार्ट में डिवाइड करा है। तो पहला जो होता है यहाँ पे देखिए सर्वर बेस्ड होता है। सर्वर क्या होता है, आप जैसे यहाँ पे मैंने सुपर कंप्यूटर दिखाया है, यहाँ पे एक मेन कंप्यूटर होता है, उससे हमारा पूरा जो सर्वर है मतलब हमने डाटा रखा है, कहीं आप देखते होंगे कहीं फॉर्म वॉर्म भरते बोला जाता है सर्वर डाउन है। सर्वर क्या होता है, एक जगह मेन कंप्यूटर होता है सुपर कंप्यूटर, उस सुपर कंप्यूटर में आपका डाटा रखा हुआ है, आप उसको एक्सेस करते हैं। ज़्यादा ट्रैफिक होगा तो वो क्या होता है कि हो सकता है कि हैंग हो या फिर प्रोसेस करने में टाइम दे। तो क्या होता है ये सब सर्वर के द्वारा होता है। तो ये क्लाइंट बेस होता है और ये सिक्योरिटी सर्वर हो गया, डाटाबेस सर्वर हो गया। ये क्या होता है, जैसे मैंने अभी बताया था फॉर्म भरने के लिए डाटाबेस सर्वर होता है, वो सर्वर आपसे जो आधार कार्ड का डाटा है, बहुत सारे जो डाटा है वो स्टोर रहता है। सिक्योरिटी सर्वर भी होते हैं जो बीच में इसमें आप जो कहने का मतलब है कुछ एक्सेस करते हैं तो बीच में एक सिक्योरिटी सर्वर होता है जो कहाँ से पास होता है। आप मान लीजिए आप आधार कार्ड का वो कर रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, अपना प्रिंट निकालना चाहते हैं आधार कार्ड, तो क्या होगा पहले वहाँ पे सिक्योरिटी सर्वर में जाएगा, सिक्योरिटी सर्वर से होते हुए आपका आधार कार्ड आएगा, ताकि जो बीच में कोई आधार कार्ड है वो भी इससे कहीं निकाल ना ले। तो ऐसे बहुत सारे सर्वर होते हैं जो हमारे जो डाटा है उसको काम में लिया जाता है। तो ये क्या होता है, जो कंप्यूटर है उसको सर्वर बेस्ड पे बनाया जाता है, उसका काम ही बस ये होता है। जैसे सिक्योरिटी सर्वर है उसका केवल काम यही है सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, जो भी डाटा या फाइल है। डाटाबेस सर्वर में क्या होता है, केवल डाटा स्टोर होता है। आपका जो फाइल किसी ने आपने जी ड्राइव, गूगल ड्राइव जो आप यूज़ करते हैं उनमें आपने डाल दिया है, तो वो केवल क्या करते हो उसमें केवल स्टोर करने का काम है, बाकी और उसका कुछ काम नहीं है। आप उसमें प्लस माइनस प्रोग्रामिंग ये बहुत सारे जो काम होता है वो उसमें नहीं किया जाता, उसमें केवल आपका डाटा स्टोर करने के लिए उसको बनाया जाता है। फिर आता है वर्क स्टेशन। वर्क स्टेशन क्या होते हैं, जैसे मैंने बताया था यहाँ पे एक मेन फ्रेम कंप्यूटर होता था, उसमें क्या होता था, एक कंप्यूटर होता था, आ, मतलब सीपीयू होता था, उससे हमने क्या करा मल्टीपल जो कंप्यूटर है उनको कनेक्ट कर दिया। तो ये क्या हो गया, वर्क स्टेशन कंप्यूटर हो गए। ये ऑफिस में यूज होते हैं, कहीं कॉलेज में यूज होंगे। ये क्या होते हैं, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है।
Day to day personal use के लिए होते हैं और कमर्शियल वर्क के लिए होते हैं। ठीक, तो इसमें क्या होता है, एक कंप्यूटर होता है, इसे आप मल्टीपल कंप्यूटर कनेक्ट करते हैं और आपको इसके लिए थोड़ा चार्ज जो है वो कम लगता है, क्योंकि ये क्या होता है, एक आपने लिया, उससे क्या करा, आपने मल्टीपल डिवाइस कनेक्ट करा है, तो इससे क्या होता है, अगर कुछ भी रिपेयरिंग हुई तो केवल एक जगह पे होने वाली है। ठीक, तो ये एक बेनिफिट होता है। और इसकी जो साइज़ होती है थोड़ी बड़ी होती है, क्योंकि ये मेन फ्रेम कंप्यूटर कैटेगरी में आता है। तो ये होते हैं वर्क स्टेशन कंप्यूटर, जो केवल ऑफिस या फिर कॉलेज और कई जगह यूज किए जाते हैं। तो ये हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर आता है यहाँ पे इंफॉर्मेशन अप्लायंसेस। ये क्या होते हैं, ये आप कहने का मतलब है कि कैलकुलेटर, यहाँ पे मैंने छोटा सा देखिए, यहाँ पे कैलकुलेशंस हो गए, मल्टीमीडिया हो गया और ब्राउजिंग इंटरनेट, ये सब क्या होते हैं, ये छोटे छोटे मैंने एग्जांपल लिया है ताकि आपको समझ में आए। तो कैलकुलेशन, जैसे आप छोटा सा कैलकुलेटर यूज करते हैं तो उसका काम केवल कैलकुलेशन के लिए है। इसको हमने क्या करा, अप्लाई जो अप्लायंसेस घर का काम के लिए हमने लिया था, केवल जोड़ने के लिए तो जोड़ रहे हैं। मल्टीमीडिया प्लेइंग के लिए क्या होता है, आपका टीवी हो गया, उसका काम क्या है, केवल जो उसमें फंक्शनैलिटी दी हुई है पिक्चर दिखाना, बस वही काम करेगा। ठीक है, स्मार्ट टीवी आया, उसके अंदर आप थोड़ा स्मार्ट हो गया है, उसका भी काम यही है। अप्लायंसेस का मतलब यही है कि जो आपका डेली यूज वाले सिस्टम होते हैं, कंप्यूटर होते हैं या फिर डिवाइसेस होते हैं, वो क्या होते हैं, ये इंफॉर्मेशन अप्लायंसेस कहलाते हैं। तो ये फंक्शनैलिटी बेस पे होते हैं, ये फंक्शनैलिटी बेस पे हमने डिवाइड करा है। तो इनका काम भी बस ये है कि जो आपने स्पेसिफिक उसमें डिवाइड या डिवाइस बनाया उसी के लिए वो काम करेगा, बाकी और कोई काम नहीं करता है। तो ये अप्लायंसेस बेस पे कहलाएगा। फिर होता है एम्बेडेड कंप्यूटर। एम्बेडेड कंप्यूटर क्या होता है, ये जो बहुत सारे कंप्यूटर थे उनको मिला के एक कंप्यूटर बनाया जाता है, जैसे सुपर कंप्यूटर होता है। तो ये सर्व ये सर्व लिमिट ऑफ रिक्वायरमेंट्स, ये सब इसका एग्जाम्पल लिया हुआ है। एम्बेडेड का मतलब यही है कि आपने क्या करा, बहुत सारे कंप्यूटर को मिला के एक बढ़िया अच्छा कंप्यूटर बनाया और उसका जो काम है वो स्पेशल आपने उसके लिए बनाया गया है। समझ गए होंगे, थोड़ा सा एक बार और समझा देते हैं। एम्बेडेड का मतलब ये है कि जो भी बहुत सारे कंप्यूटर हैं उनकी जितनी भी आपकी रिक्वायरमेंट है आप उतना मिला के और एक कंप्यूटर बना देते हैं, वो एक एम्बेडेड कंप्यूटर बनाता है। जैसे कि यहाँ पे एक छोटा सा कंप्यूटर है, ये एक नॉर्मल कंप्यूटर है, पर इसके अंदर आप अपग्रेड नहीं कर रहे हैं। एक ये जो एम्बेडेड कंप्यूटर होगा इसमें आपने क्या करा है, कैमरे के लिए अलग लगाया हुआ है और भी बहुत सारा काम के लिए जितना ज़रूरत है आपने उसके उसके लिए किया है। आपको अगर केवल वीडियो देखने के लिए है तो आपने एक कंप्यूटर बनाया, उसको वीडियो बस देखना है। आपने एक कंप्यूटर बनाया जिसके अंदर आपको क्या करना है, केवल रिकॉर्डिंग करना है, वो एक हो गया। तो इसीलिए यहाँ पे serve limited set of requirement, मतलब जितनी आपको ज़रूरत है उतना आप वो करते हैं, बनाते हैं, उसके अंदर इंसर्ट करते हैं, मतलब जो पार्ट है वो लगाते हैं। आपको ग्राफिक्स की ज़रूरत नहीं है, आप ग्राफिक्स नहीं लगाते हैं, आपको जितनी ज़रूरत है उतना आप लगाते हैं। समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। आगे आता है यहाँ पे डाटा हैंडलिंग के बेस पे। तो डाटा हैंडलिंग में कैसा होता है, यहाँ पे पहला दिया हुआ है एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर क्या होते हैं, जो कहने का मतलब है, आप देखते होंगे एक भूकंप नापने का एक छोटा सा कंप्यूटर है एग्जाम्पल के लिए। एक छोटा सा इसमें यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लाइन लिखा है, इसको आप समझ लीजिए। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल मिलके बना होता है, ठीक। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि एक भूकंप का नापने के जैसे मैंने एग्जांपल लिया, उसमें क्या होता है, आपको यहाँ पे एक मशीन होती है, वो क्या होती है, कंप्यूटर से कनेक्ट होती है और ये ऐसा ऐसा आपको फ्लो दिखाती है कि भूकंप कैसे हो रहा है, झटके लग रहे हैं, कैसा हो रहा है, वो सब हमें यहाँ पे ऐसे ग्राफ बना के दिखाता है। वो क्या होता है, एनालॉग कंप्यूटर होता है, जो क्या होता है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और ये दोनों मिला के और ये बनाया जाता है, ठीक। ये क्या करता है, एनालॉग कंप्यूटर होता है, इसके कोई जो डाटा है वो परफेक्ट नहीं होता और आपका काम जो है मतलब कहने का कि जो आपका कंप्यूटर है उससे कनेक्ट होता है, वो एक एनालॉग सिस्टम होता है, वो कनेक्ट होता है एक डिजिटल सिस्टम से। डिजिटल जिसको हम लोग मेन कंप्यूटर बोलते हैं, वो कंप्यूटर से कनेक्ट होता है। और ये भूकंप हो गया और कोई भी आप सेंसर यूज़ करते हैं, जैसे फ़ोन में सेंसर यूज़ करते हैं, वो क्या होता है, एक हार्डवेयर होता है जो क्या करता है, जो आपका सिग्नल लेता है। आप कान के पास फ़ोन ले जाते हैं तो लाइट बंद हो जाती है, जब बात करते हैं आप तो कान के पास से फ़ोन ले जाते होंगे तो लाइट बंद हो जाती होगी स्क्रीन की। तो ये सब क्या होता है, एक एनालॉग सिग्नल के द्वारा होता है। तो ये एक एनालॉग कंप्यूटर इस बेस पे बनाया गया है कि मतलब जो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों मिलके और बनाया जाता है। यहाँ पे देखिए qualities of model problem solving, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है डिजिटल कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर जो हम लोग नॉर्मल डेली यूज करते हैं, जो भी हमारा कंप्यूटर होता है, कंट्रोल, इंडस्ट्रियल और other process, simulation, dynamic system, global weather patterns, ये सारी चीज़ें क्या होती है, डाटा एनालिटिक्स हो गया, ऑर्गेनाइजेशन हो गया, कैलकुलेशन हो गया, ये सब क्या होता है डिजिटल कंप्यूटर द्वारा होता है, जो हम डे टू डे अपने घर में यूज करते हैं। तो ये सब क्या होते हैं, डिजिटल कंप्यूटर होते हैं, ठीक। और इसके एग्जाम्पल कैसे थे जो आप मैंने बताया घर में यूज करते हैं, और कैमरा हो गया, वीडियो रिकॉर्डिंग हो गई, ये सब क्या होते हैं, डिजिटल कंप्यूटर द्वारा होता है। डिजिटल कैमरा आप जानते होंगे, डीएसएलआर और बहुत सारे कैमरा जो होते हैं, ये सब डिजिटल के अंदर में आते हैं। तो ये क्या होते हैं, एक डिजिटल एग्जाम्पल है, मतलब कहने का पार्ट है, क्लासिफिकेशन है कि एनालॉग कंप्यूटर होते हैं, फिर होता है डिजिटल कंप्यूटर, फिर अगला आता है यहाँ पे हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होते हैं, दोनों को मिला के, एनालॉग और डिजिटल मिला के एक कंप्यूटर बनाया गया है, जिसको हमने बोला हाइब्रिड कंप्यूटर। तो हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने छोटा सा एग्जांपल लिया था कि आपने क्या करा है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी को उसने वो जो मोशन सेंसर था उसने क्या करा है, जो हलचल थी उसको नापा और यहाँ पे ये बना दिया, ग्राफ बना दिया। अब इसको आपको स्टोर करना है, कितनी तीव्रता से आया, कितना स्पीड से आया भूकंप जो है, तो नापने के लिए आपको डिजिटल कंप्यूटर की ज़रूरत होती है कि कितना स्पीड से भूकंप आया, इतने से इतना ग्राफ गया। तो ये यहाँ पे कुछ ये लाइनें होती हैं, यहाँ पे टू थ्री थ्री था तो दो की तीव्रता से भूकंप आया, तीन की तीव्रता से भूकंप आया। ये सब क्या होता है, हम लोग दोनों को मिलाते हैं, एनालॉग कंप्यूटर और डिजिटल कंप्यूटर दोनों मिला के हम लोग क्या करते हैं, एक हाइब्रिड कंप्यूटर बनाते हैं, इसीलिए इसको ये हाइब्रिड कंप्यूटर बोला गया है। तो ये क्या करता है, जो इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल एनर्जी है उसको डिजिटल फॉर्म में शो करता है और बहुत जगह सबसे ज़्यादा यूज होने वाला है। आप रोबोट यूज़ करते हैं, रोबोट में भी यही होता है, हार्डवेयर कंट्रोल पूरा कंट्रोल होता है, पूरा मशीन जो होती है वो काम करती है डिजिटल और वो मैकेनिकल सिस्टम के बेस पे, एनालॉग सिस्टम दोनों मिला के एक हाइब्रिड कंप्यूटर बनाया जाता है। समझ में आया होगा कि जो एनालॉग कंप्यूटर है, वो हार्डवेयर पूरा मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल बेस पे होता है। डिजिटल कंप्यूटर क्या होते हैं, जो ज़ीरो और वन बेस पे पूरा कैलकुलेशन उसकी प्रोग्रामिंग होती है, फिर उसके बाद वो काम करता है। हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होते हैं, एनालॉग और डिजिटल मिला के एक कंप्यूटर बनाया जाता है, जिसको हाइब्रिड कंप्यूटर बोला जाता है। जैसे स्मार्टफोन का मैंने सेंसर लिया था और गर्मी नापने का, वेदर और बहुत सारे जो काम होते हैं यहाँ पे यूज होता है। तो समझ में आया होगा, अगर आपको समझ में नहीं आया तो हमारा यहाँ पे ये यहाँ पे ये व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, तो आप वहाँ से हमें व्हाट्सएप या टेलीग्राम द्वारा पूछ सकते हैं। और अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करें। धन्यवाद।